आज हम पढ़ेंगे Basics of Logarithms. हम सीखेंगे कि logarithm क्या है, logs क्या हैं। शॉर्ट में logarithms को लॉग बोला जाता है। और log 1 की वैल्यू ज़ीरो क्यों होती है। हमने एक्सपोनेंट में पढ़ा है कि जैसे फाइव फोर टाइम्स मल्टीप्लाई हो रहा है तो हम उसको एक्सपोनेंट की फॉर्म में अगर लिखेंगे तो हम लिखते हैं फाइव रेज टू पावर फोर, यानी कि फाइव रेज टू पावर फोर अगर फाइव को फोर टाइम्स मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आया सिक्स ट्वेंटी फाइव। इसमें जो फाइव है वो बेस है और जो फोर है वो एक्सपोनेंट है, ये हम जानते हैं। तो अब इसको हम चलो logarithm की फॉर्म में लिखते हैं। Logarithm six twenty five to the base five is equal to four. यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जो हमारा बेस फाइव था वो लॉग का बेस बन गया फाइव और जो पावर थी पावर हमारी आंसर में आ गई, और जो 625 वहां पे रिजल्ट आ रहा था वो 625 का लॉग हो गया, यानी log of 625 to the base 5 is equal to 4। Log को कैसे लिखा जाता है हमारी समझ में आ गया कि बेस को हम लॉग के बेस में लेके चले गए, पावर हमारा आंसर हो गई और जो आंसर था वो हमारा उसका लॉग हो गया। चलो इससे रिलेटेड अब कुछ प्रॉब्लम सोल्व करते हैं। Log of 81 to the base 3 हमें फाइंड आउट करना है किसके इक्वल होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि 3 रेज टू पावर what, कि 3 रेज की पावर क्या होगी, 3 की पावर क्या होगी कि वो 81 हो जाए। तो चलो 81 को हम 3 की पावर में लिख के देखते हैं। अगर हम मान लिया हमने x निकालना है, 3 रेज टू पावर x निकालना है, तो 81 की अगर 3 की फॉर्म में लिखेंगे तो 3 रेज टू पावर क्या हो जाएगी, 4 हो जाएगी। 3 की जब हम 4 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो वो क्या आएगा, वो 81 आएगा। तो यहां से x की जो वैल्यू आ गई, बेस हमारा इक्वल हो गया तो पावर्स पावर्स इक्वल हो जाएंगी, तो x is equal to four. तो यहां से जो हमारा x की वैल्यू आई, यानी कि जो हमें क्वेश्चन में निकालना था log of 81 to the base 3, वो हमारे पास आ गया 4। आगे बढ़ते हैं, log of x to the base 6 is equal to 3। तो हमें यहाँ पे x की वैल्यू निकालनी है। x की वैल्यू कैसे निकालेंगे, हमें पता है कि जो 6 बेस है वो तो बेस रहेगा और उसकी पावर 3 हो जाएगी और वो इक्वल टू x होगा। तो अब क्या करें, अब हम 6 रेज टू पावर 3 हमें पता है क्या होता है, 6 रेज टू पावर 3 क्या होता है, 216। तो x की जो वैल्यू आ गई वो हमारी आ गई 216। तो यहाँ पे log of 216 to the base 6 जो हमारे पास आया वो आया 3। Interesting, log of 1 to the base 5 is equal to x। तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी है, चलो फाइंड आउट करते हैं। हमें पता है कि 5 रेज टू पावर x किसके इक्वल होगा, 1 के इक्वल होगा, क्योंकि बेस जो होता है वो बेस होता है और जो आंसर आया वो हमारा एक्सपोनेंट होगा उसका, और उसका वो इक्वल जो आएगा वो 1 के इक्वल आएगा।
हमें यह भी पता है, हमने जब पहले पढ़ा है कि एक्सपोनेंट में पढ़ा है कि अगर किसी नॉन जीरो रियल नंबर की पावर जीरो हो तो वो वन के इक्वल होती है, यानी five raise to zero one के इक्वल होगा। अगर मैं इसको दोनों को कंपेयर करूं, five raise to power x is equal to one and five raise to power zero is equal to one, इसका मतलब क्या हुआ, five raise to power x जो है वो इक्वल है five raise to power zero के। तो यहां से कंपेयर करने पे क्या आया कि x is equal to zero. It means log of one to the base five वो जो आया वो आया हमारे पास जीरो। ऐसे ही ध्यान रखने की बात है कि अगर कभी भी log 1 आता है, बेस चाहे कुछ भी हो, तो वो हमेशा जीरो होगा।